अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज के लेक्चर में हमने चैप्टर नंबर नाइन से स्टार्ट लेना है। This is a new chapter और इसे एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं। इसकी डिटेल हम इसमें स्टडी करेंगे। एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स आपने पहले भी चैप्टर सेवन के अंदर इन शॉर्ट देखे थे। एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स क्या होते हैं? एरोमेटिक अगर आप इस लफ्ज़ पर गौर करें तो ये आपके पास एक ग्रीक वर्ड है जो एरोमा से निकला है, जिसका मतलब होता है फ्रेगरेंट। तो यहाँ से इनको डिफाइन भी किया गया है। Those hydrocarbons which contain benzene and all those compounds that are structurally related to benzene, यानी डेरिवेटिव ऑफ बेंजीन, उन्हें हम क्या कहेंगे? एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स। यानी तमाम वो हाइड्रोकार्बन्स, हाइड्रोकार्बन्स को अगर आप देखें तो ऐसे कंपाउंड्स जो हाइड्रोजन और कार्बन पर मुश्तमिल होते हैं। अब हाइड्रोकार्बन्स में भी एक आपके पास ख़ास किस्म की क्लास है जिसमें बेंजीन या बेंजीन से मिलते जुलते जो कंपाउंड्स हैं, जो स्ट्रक्चर के लिहाज से बेंजीन से रिलेट करते हैं, जो उसके डेरिवेटिव्स कहलाएँगे, अगर वो मौजूद हों तो उन्हें हम क्या कहते हैं? कलेक्टिवली एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स। तो एरोमेटिक का लफ्ज़ स्पेशली एरोमा यानी फ्रेगरेंट से निकला है। अगर इसके ओरिजिन की बात करें तो ये जो फ्रेगरेंट की जो टर्म है, it was used in organic chemistry for a special class of compounds. तो इसे इसे ख़ास किस्म के स्पेशल क्लास ऑफ कंपाउंड्स में इस्तेमाल किया जाता था फ्रेगरेंट की टर्म को। These compounds have a low hydrogen to carbon ratio in their molecular formula and have a characteristic odour. ये वो कंपाउंड्स हैं जिनमें आपके पास अगर इनकी रेशो देखी जाए कार्बन और हाइड्रोजन के एतबार से तो लो रेशो होती है इनके मॉलिक्यूलर फार्मूला में कार्बन और हाइड्रोजन की। And they have a characteristic odour, और इसमें ख़ास किस्म की जो है ओडोर पाई जाती है। लेकिन लेटर ऑन देखा गया कि it was soon realize that many aromatic compounds are odourless, यानी बहुत सारे एरोमेटिक कंपाउंड्स ऐसे भी थे जो ऑर्डरलेस थे, जिनमें कोई ऑडोर नहीं था, जो कि पुरानी तर्ज पे इसी नाम को रखा गया कि वो कंपाउंड्स जो फ्रेगरेंट देते हैं वो आपके पास एरोमेटिक होते हैं, जबकि कुछ ऐसे भी आपके पास एरोमेटिक कंपाउंड्स देखने को मिले जो फ्रेगरेंट नहीं थे लेकिन वो एरोमेटिक थे। तो whereas many other are fragrant though they are not aromatic. तो कुछ ऐसे भी थे जो फ्रेगरेंट थे, एरोमा था उनमें, लेकिन वो एरोमेटिक में फॉल नहीं करते थे, तो वो नॉन एरोमेटिक कंपाउंड्स में जो है कंसिडर किए जाते थे। तो ये कॉन्सेप्ट या ये कहना कि सिर्फ एरोमेटिक का ताल्लुक जो है ओडोर से है, तो ये कहना मुनासिब नहीं होगा। Further, when aromatic compounds of high molecular mass were subjected to various methods of degradation, जब एरोमेटिक कंपाउंड्स जो हाई मॉलिक्यूलर मास पर मुश्तमिल होते हैं उन्हें बहुत सारे डिग्रेडेशन के मेथड से गुजारा जाता है, they often produce benzene और डेरिवेटिव्स ऑफ बेंजीन। तो उनकी डिग्रेडेशन में, उनकी डिसइंटीग्रेशन में मोस्टली बेंजीन या बेंजीन के डेरिवेटिव्स जो है हासिल होते थे या वही किसी न किसी प्रोसेस से प्रोड्यूस होते थे।
तो इस तरह से इन तमाम जो चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए ये ऑब्जर्व किया गया कि almost all the aromatic compounds have a six carbon unit in their molecules like benzene. यानी जितने भी एरोमेटिक कंपाउंड्स हैं उनमें उनमें जो है सिक्स कार्बन का एक यूनिट होता है जो उनके मॉलिक्यूल्स में मौजूद होता है, जिस तरह बेंजीन में सिक्स कार्बन यूनिट होता है। तो तमाम एरोमेटिक कंपाउंड्स की ये कंडीशन थी कि उनमें six carbon unit must present होता था, तो उन्हें एरोमेटिक कहा जाता था। Hence, uh, benzene was recognized as the simplest and the parent member of this class of compounds. Benzene को सबसे सिंपल और पेरेंट मेंबर इसी बात पर जो है रिकग्नाइज किया गया क्योंकि तमाम कंपाउंड्स बेंजीन लाइक होते थे स्ट्रक्चर के एतबार से, तो इसीलिए इसे पेरेंट मेंबर माना गया कि एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स का पेरेंट मेंबर क्या है, बेंजीन। जिस तरह आपने अल्केन के अंदर पढ़ते हैं, आप सिंगल बॉन्ड्स अल्कीन्स देखते थे, तो ये आपके पास जो है डबल बॉन्ड की क्लास होती थी तो डबल बॉन्ड स्ट्रक्चर होता था। तो इसी तरह ये बेंजीन आपके पास यहाँ पेरेंट मेंबर है जो शनाख्त है एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स की। अब ये कुछ एग्जांपल्स आप देख सकते हैं जिसमें सबसे फर्स्ट वन है जिसमें सिक्स कॉर्नर पर मुश्तमिल एक स्ट्रक्चर है with three single bonds and three double bonds. ये बेंजीन है, रिंग लाइक स्ट्रक्चर है, साइक्लिक है, रेगुलर है, प्लेनर है और इसे आप बेंजीन कहते हैं। और तमाम कंपाउंड्स इसी की डिराइव्ड फॉर्म होती हैं। जो नेक्स्ट में आपके पास आपको देखने को मिल रही है जिसमें दो बेंजीन के रिंग्स आपस में जुड़े हुए हैं, तो इस इस कंपाउंड को आप बेंजीन नहीं कहेंगे, ये बेंजीन से ही डिराइव शुदा है। आ, पर ये स्पेशली हर कंपाउंड का एक अपना नेम है जो आप जो प्रैक्टिस से आप लर्न आउट करेंगे, that is naphthalene. Coal tar में इसे बहुत ज़्यादा जो है पाया जाता है, देखा जाता है और कोल टार से इसे हासिल किया जाता है। नेक्स्ट थर्ड जो है ये अगेन एक डेरिवेटिव है जिसमें बेंजीन का रिंग है और उसके ऊपर एक कार्बन के साथ सी एच थ्री का ग्रुप अल्काइल ग्रुप लगा हुआ है, तो इसे हम बोलते हैं टोलोइन। नेक्स्ट में जो आपके पास है इसमें दो बेंजीन के रिंग्स हैं आपस में कनेक्टेड हैं विद अ बॉन्ड और इसे आप कहते हैं जी बाय फिनाइल। तो इन दोनों में फ़र्क है, दो एक साथ जुड़े हुए हैं या थोड़ा सा आइसोलेट होके कनेक्टेड हैं, तो ये आपके पास दोनों आप देख सकते हैं, दोनों के नेम में फ़र्क है। तो हर कंपाउंड का एक अपना ही स्पेशल फीचर है और नेम है जो आप उसके लिहाज से याद करेंगे। It appears from the definition of aromatic hydrocarbons that any study of this class of compounds must begin with the study of benzene. तो अगर आपने प्रीवियसली एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स की डेफिनेशन को देखा है तो वहाँ आपने ये देखा होगा कि जितनी भी क्लास ऑफ कंपाउंड्स हैं उसकी स्टडी बेंजीन से ही शुरू होती है, क्योंकि वो बेंजीन से ही डिराइव शुदा हैं, उसी के डेरिवेटिव्स हैं, तो इसीलिए बेंजीन का जिक्र खैर सबसे पहले आता है। बेंजीन के स्ट्रक्चरल फीचर की बात करें तो they have a characteristic structure features. इसके स्ट्रक्चर को देखा जाए तो ये एक रेगुलर होता है, प्लेनर हेक्सागोनल स्ट्रक्चर है, जैसे कि अभी आपने ऊपर बेंजीन का स्ट्रक्चर देखा जो कि रेगुलर भी है, साइक्लिक भी है। हेक्सागोनल इसलिए कह रहे हैं कि जिसकी सिक्स साइड्स हों। आप देख सकते हैं one two three four five six sides वाला ये स्ट्रक्चर है बेंजीन, जो रेगुलर भी है, साइक्लिक भी है और शेप के एतबार से हेक्सागोनल है। अब अगर इन बेंजीन रिंग्स के एतबार से बात की जाए तो on the basis of number of benzene rings aromatic hydrocarbons can be categorize into two classes. तो इनको फर्दर क्लासीफाई भी किया जाता है रिंग्स के नंबर के बेसिस पर। तो नेक्स्ट हम जो देखेंगे वो आप ये तो इंट्रोडक्शन हम स्टडी कर रहे थे कि बेंजीन और उसके डेरिवेटिव्स क्या होते हैं और एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स को एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स किस हवाले से कहते हैं। तो अब हम इनकी क्लासेस देखेंगे कि मज़ीद क्लासिफिकेशन होगी तो ये कितनी क्लासेस में डिवाइड हो रहे हैं। Classification of aromatic hydrocarbons. Aromatic hydrocarbons are classified into two classes. इन्हें दो क्लासेस में डिवाइड किया गया है और उसकी uh, जो बुनियाद है वो नंबर ऑफ बेंजीन रिंग्स पर रखी गई है कि जितने भी बेंजीन रिंग्स का नंबर होगा उसके अकॉर्डिंग ये एरोमेटिक जो हाइड्रोकार्बन्स को जो है क्लासीफाई करेंगे। तो पहली जो आपके पास कैटेगरी है वो है monocyclic aromatic hydrocarbons and their derivatives. तो ये फर्स्ट इसका केस है और सेकंड केस है जी पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स। ये दो कैटेगरीज शॉर्ट क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मोनोसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स को अगर आप देखें या उनके डेरिवेटिव्स को देखें तो ऐसे aromatic hydrocarbons which contain one benzene ring, like आप नाम से ही देख सकते हैं कि मोनो का मतलब होता है वन, साइक्लिक यानी एक ऐसा कंपाउंड जिसमें एक रिंग मौजूद होगा, एरोमेटिक तो है ही या उससे डेराइव शुदा भी कोई है तो उसकी कंडीशन यही होनी चाहिए कि उसमें एक रिंग होना चाहिए। तो अगर आप इसकी डेफिनेशन को देखें गौर से तो aromatic hydrocarbons containing one benzene ring in their molecules are called monocyclic aromatic hydrocarbons. यानी तमाम वो एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स जिनमें एक बेंजीन रिंग मौजूद होता है मॉलिक्यूल्स के अंदर तो उन्हें मोनोसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं। लाइक अगर एग्जांपल के तौर पर हम लें तो बेंजीन या उसके derivatives, benzene and its derivatives are monocyclic aromatic hydrocarbons. तो ये मेन इंग्रेडिएंट जो होगा ये बेंजीन का रिंग आप देख सकते हैं, सिक्स मेंबर रिंग, ये मस्ट मेंशन होगा और अगर एक है तो वो मोनोसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स की कैटेगरी में आता है। नेक्स्ट जो आपके पास एग्जांपल्स हम देखते हैं जो वन बाय वन आप इनकी रिटन प्रैक्टिस करेंगे, जितनी दफ़ा ड्रॉ करेंगे उतनी दफ़ा आपकी प्रैक्टिस होगी और ये आपने कॉर्नर्स वगैरह बेंजीन के बिल्कुल ठीक बनाने हैं। सिर्फ इनके ऊपर सब्सटीट्यूशंस का फ़र्क होता है क्योंकि सिक्स कार्बन और सिक्स हाइड्रोजन पर मुश्तमिल बेंजीन का रिंग होता है जिसकी किसी भी कार्बन के साथ अटैच हाइड्रोजन रिप्लेस कर दी जाए किसी बाहर के ग्रुप के साथ आउटसाइड ग्रुप के साथ तो वो उसका डेरिवेटिव बन जाता है। अब उसका एक स्पेशल नेम भी होगा और वो एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स की क्लास से ताल्लुक भी रखेगा। जैसे कि पहली एग्जांपल आप देख सकते हैं कि ये सिक्स मेंबर रिंग है बेंजीन का, जिसमें सिक्स ही कार्बन्स हैं, ये कॉर्नर्स को जो इंडिकेट कर रही हैं और सिक्स ही हाइड्रोजन इनके साथ अटैच हैं। अगर किसी जगह पर, किसी भी कार्बन पर, किसी भी पॉइंट पर आप कोई सब्सटीट्यूशन लगाते हैं तो वो आपके पास हाइड्रोजन की जगह पर आकर अटैच होती है। तो ये सी एच थ्री के साथ अगर बेंजीन रिंग अटैच हो रहा है तो इस स्पेशल कंपाउंड को हम क्या कहते हैं? टॉलुइन तो ये टॉलुइन कहलाएगा and most important and most common special aromatic hydrocarbon है ये। नेक्स्ट uh, में आप देख सकते हैं एक और स्ट्रक्चर है जिसमें अगेन वही uh, एक ही रिंग पर मुश्तमिल ये कंपाउंड है लेकिन सब्सटीट्यूशन में सी एच थ्री यानी अल्काइल की बजाय हाइड्रोक्सल का ग्रुप अटैच है। तो ये कॉमनली तो ये आपके पास सिंपल हाइड्रोक्सल है आ, लेकिन क्योंकि ये आपके बेंजीन के रिंग के साथ अटैच हो गया है तो ये अब एक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है और एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन की क्लास में ये मोनो साइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है जो बेंजीन की डेरिवेटिव वाली फॉर्म है तो इसे हम फिनोल कहते हैं। तो फिनोल के बाद जो थर्ड आपका स्ट्रक्चर है जिसमें अगेन एक बेंजीन रिंग है और इसके ऊपर आपके पास NH2 amino group जो है अटैच हुआ हुआ है तो इस कंपाउंड को स्पेशली क्या कहते हैं? Aniline. Aniline is the special name for the six member ring with NH2 group. Next जो आपके पास कंपाउंड है ये भी अगेन मोनोसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन ही है जिसमें एक बेंजीन रिंग है और सब्सटीट्यूशन में अल्काइल ओ एच या एन एच टू की बजाय सी ओ एच का ग्रुप मौजूद है जो कि एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप है। यानी आपके पास हाइड्रोक्सल जैसे कि कार्बोक्सिलिक एसिड की क्लास सी ओ एच ग्रुप तो इसे हम क्या कहेंगे नेम के एतबार से बेंजोइक एसिड। बेंजोइक एसिड आपके पास ये नेम के एतबार से कहलाएगा। नेक्स्ट जो इससे आगे वाला स्ट्रक्चर है इसमें भी आपके पास सिक्स मेंबर रिंग है और सिक्स मेंबर रिंग में एक कार्बन पर सी एच ओ का ग्रुप अटैच है। सी एच ओ को अगर आप ओपन करके देखें तो ये कार्बोनिल है और कार्बोनिल के एक तरफ हाइड्रोजन है और नीचे एक रिंग सिस्टम है, तो ये आपके पास बेसिकली एल्डिहाइड से ताल्लुक रखता है, लेकिन क्योंकि ये रिंग सिस्टम का एल्डिहाइड है तो इसे स्पेशली बेंजीन के साथ इन रिलेशन में स्पेशली क्या कहा जाता है? <clears throat> बेंजल्डिहाइड। तो बेंजल्डिहाइड आपके पास C H O with ring like structure को हम कहते हैं बेंजल्डिहाइड। नेक्स्ट एक और अगेन ये मोनोसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है। इससे नेक्स्ट में भी आपके पास एक रिंग स्ट्रक्चर है जिसमें एस ओ थ्री एच का ग्रुप अटैच है रिंग के साथ, बेंजीन रिंग के साथ, लेकिन इस ग्रुप को आप जो ऊपर अटैच है सल्फोनिक एसिड ग्रुप कहते हैं। क्योंकि ये बेंजीन रिंग के साथ अटैच है इसीलिए इसे बेंजीन सल्फोनिक एसिड कहेंगे। अब ये जो तमाम एग्जांपल्स हैं ये कॉमनली आपके पास स्ट्रक्चर्स हैं common structures regarding benzene derivatives जो एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स की क्लास में आते हैं और एरोमेटिक कहलाते हैं। और एरोमेटिक की कौन सी क्लास से ताल्लुक है? मोनोसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स, क्योंकि इन सब में एक ही बेंजीन का रिंग मौजूद है और ये उसकी डेरिवेटिव फॉर्म है। ये कॉमन वो स्ट्रक्चर्स हैं जो बार बार आप डिफरेंट फॉर्म्स में, डिफरेंट रिएक्शंस में देखेंगे, तो एक ही दफ़ा इनको लिख कर अच्छी तरह से प्रैक्टिस कीजिए ताकि जो है आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। तो जब भी नाम आए टॉलेन का तो आपको पता हो कि बेंजीन रिंग के साथ ऊपर सी एच थ्री का ग्रुप है, या बेंजीन रिंग के साथ अगर एन एच टू का ग्रुप है तो उसे एनालिन कहते हैं। तो this is all about the monocyclic aromatic hydrocarbons. अब हमारे पास एक और क्लास है जिसे कहा जाता है पोलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स। पोली कहते हैं मैनी, जिसमें ढेर सारे रिंग्स हों। पोलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स क्या कहलाते हैं? Aromatic hydrocarbons which contain two or more benzene rings in their molecules are called polycyclic aromatic hydrocarbons. तमाम वो एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स जिनमें दो या दो से ज़्यादा बेंजीन रिंग्स मौजूद हों मॉलिक्यूल्स के अंदर, तो उन्हें हम पोलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स कहेंगे। इससे प्रीवियसली आपने देखा कि अगर एक रिंग है तो मोनोसाइक्लिक, और अगर एक से ज़्यादा रिंग्स मौजूद हैं किसी भी मॉलिक्यूल में तो वो पोलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन से ताल्लुक़ रखेगा। अब इसके आगे अगर इसकी नेचर के एतबार से बात की जाए तो मज़ीद दो क्लासेस में ये डिवाइड हो जाते हैं। They may be divided into two main classes. एक है जी आइसोलेटेड बेंजीन रिंग्स और दूसरा है fused benzene rings. Isolated benzene rings जो सेपरेटेड होती हैं और फ्यूज लफ्ज़ निकला है आपस में कनेक्टेड होने से। आइसोलेटेड बेंजीन रिंग्स को अगर आप देखें तो आइसोलेटेड बेंजीन रिंग्स क्या होती हैं जी? Those compounds in which benzene rings are isolated, यानी सेपरेटली आपके पास कनेक्टेड होंगी, कनेक्टेड ज़रूर होंगी लेकिन सेपरेटली होंगी और किसी बॉन्ड के थ्रू होंगी या किसी ग्रुप के थ्रू होंगी, या आपके पास उन्हें हम ऐसे कंपाउंड्स को जिसमें एक से ज़्यादा बेंजीन रिंग्स भी हों और आइसोलेटेड भी हों और कनेक्टेड भी हों, तो उन्हें हम आइसोलेटेड बेंजीन रिंग्स कहते हैं with polycyclic aromatic hydrocarbons type. For example इसमें दो एग्जांपल्स आ जाती हैं बायफेनाइल की और डायफेनाइल मीथेन। बायफेनाइल अभी आपने प्रीवियसली देखा कि अगर दो बेंजीन के रिंग्स एक बॉन्ड के थ्रू आपस में लिंक हो तो उसे हम बायफेनाइल कहते हैं। जबकि अगर आपके पास यही दो बेंजीन के रिंग्स किसी कार्बन के साथ अटैच हों, जैसे कि ये कार्बन दो बेंजीन रिंग्स को अपने साथ अटैच किए हुए हैं, तो दो हाइड्रोजन इसके पास शो होंगे और बाकी दो इसने बॉन्ड बनाए हुए हैं, इस तरह इसकी वैलेंसी सेटिस्फाई हो रही है। तो ये आपके पास एक कार्बन पर मुश्तमिल अल्केन को मीथेन कहते हैं। तो कलेक्टिवली इसे हम कहेंगे क्योंकि अगर किसी भी बेंजीन का एक हाइड्रोजन किसी भी सब्सटीट्यूशन की वजह से अटैच हो जाए या आपके पास सब्सटीट्यूट हो जाए तो ऐसे स्ट्रक्चर को हम फिनाइल कहते हैं। और यहाँ पे क्योंकि दो हैं तो ये डाई फिनाइल और एक कार्बन पर मुश्तमिल अल्केन को मीथेन कहा जाता है तो ये डाई फिनाइल मीथेन कहलाएगा। These are the cases of isolated benzene rings तो ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं, आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि give the structure of biphenyl and diphenyl methane तो जस्ट आपने स्ट्रक्चर ही बनाना है और नाम मेंशन करना है। तो स्ट्रक्चर बनाते वक्त ध्यान रखना है कॉर्नर्स का और बॉन्ड्स का तो वो सही बनाने हैं। सेकंड जो इसकी क्लासिफिकेशन है वो है आपके पास फ्यूज बेंजीन रिंग्स अब फ्यूज लफ्ज़ को अगर आप देखें तो ये कनेक्शन से है कनेक्टेड से निकला है, यानी जिसमें आपको रिंग्स एक दूसरे के साथ जुड़े हुए मिलेंगे तो आ, लेकिन एक से ज़्यादा होंगे तो उन्हें हम फ्यूज बेंजीन रिंग्स कहते हैं। Those compounds in which the benzene rings are fused together at ortho position अब ऑर्थो पोजीशन क्या है? आ, ये अभी हम रिंग में देखते हैं कि ऐसे कंपाउंड्स जिनमें बेंजीन रिंग्स आपस में जुड़े हुए हों ऑर्थो पोजीशंस पर so that the adjacent rings have a common carbon to carbon bonds तो जो एक साथ आपके पास रिंग्स होंगी, उनकी जो कार्बन है उनमें बॉन्ड्स कॉमन रहें। जैसा कि इसमें एग्जांपल आ जाती है नैफ्थलीन फिनेंथरीन की, एंथ्रासीन की। ये तीनों एग्जांपल्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अगर आपके पास ये बेंजीन का रिंग इस तरह से आपस में जुड़ा हो, अब ये आइसोलेटेड फॉर्म नहीं कहेंगे हम इसे, ये फ्यूज फॉर्म होगी। पहली चीज़ तो ये पोलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है, बेंजीन रिंग भी है और एक से ज़्यादा है तो पोलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन की क्लास में ये जाएगा। सेकंड चीज़ जो हम इसमें देख रहे हैं कि ये किसी बॉन्ड से आपके पास कनेक्टेड नहीं है, फ्यूज्ड है और इस ये जो पोजीशन है इस पोजीशन को ऑर्थो कहते हैं। इस पोजीशन पर मौजूद जो कार्बन है वो इस राइट वाली बेंजीन की भी है और लेफ्ट वाली बेंजीन रिंग की भी है। सो इस तरह ये जो कार्बन है और नीचे वाली ये जो कार्बन है ये दोनों कार्बन्स और इनके बॉन्ड्स कॉमन है दोनों जो है रिंग्स के अंदर, तो इसे हम कहते हैं कि ये फ्यूज रिंग है और फ्यूज आपके पास हमेशा ये ऑर्थो पोजीशंस पर ही होंगे और कनेक्टेड रहेंगे। तो इस स्पेशल कंपाउंड को जो बहुत ज़्यादा कोल टार से हासिल किया जाता है नेफ्थलीन कहते हैं। नेफ्थलीन के साथ आपके पास ये दो रिंग्स पर मुश्तमिल है तो ये नेफ्थलीन है। अगर इसी तरह से आपके पास तीन बेंजीन के रिंग्स आपस में जुड़े हों तो ये क्या कहलाएंगे और इनके ये वाले कार्बन्स कॉमन होंगे, ये वाले कार्बन्स कॉमन बनेंगे, तो इसे एंथ्रासीन कहते हैं। थ्री रिंग वाला स्ट्रक्चर जो है कनेक्टेड एंथ्रासीन है, टू रिंग वाला स्ट्रक्चर नेफ्थलीन है। नेक्स्ट में अगर आप देख सकते हैं ये भी आ, कुछ सिमिलर कंडीशन ही शो करवा रहा है कि अगर एक बेंजीन रिंग आपके पास दो बेंजीन रिंग आपके पास लीनियरली अटैच है और एक टॉप पर आकर अटैच हो रहा है तो ये थ्री रिंग्स आप अपनी मर्जी से नहीं लगाएंगे, ये आपने ऐसे ही शो करना है। तो ये इसका इस जो बेंजीन रिंग की ऑर्थो पोजीशन पर ही शो हो रहा है, तो ये आपके पास कलेक्टिवली क्या कहलाता है, फिनेंथरीन।
This these three structures are very important. आपसे अक्सर वो क्वेश्चन पूछ लेता है, draw the structure of naphthalene and phenanthrene या एंथ्रासीन एंड फिनेंथ्रीन या नेफ्थलीन एंड एंथ्रासीन। तो जस्ट आपने स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है और नेम मेंशन करना है। तो ये तो फ्यूज बेंजीन रिंग्स की क्लास में आता है। पहले आपने आइसोलेटेड देखे थे, अब आपने फ्यूज देखे हैं जिनमें कॉमन कार्बन्स आती हैं। आइसोलेटेड में कॉमन कार्बन्स नहीं होती, जस्ट लिंक्स होते हैं। अब इससे रेलेवेंट हमारे कुछ जो क्वेश्चंस हैं एक्सरसाइज के वो देख लेते हैं। Question number four, what are aromatic hydrocarbons? Aromatic hydrocarbons क्या होते हैं? How are they classified? एक तो ये होते क्या हैं आप डिफाइन करेंगे और इनकी आगे फिर टाइप्स बताएंगे और इन डिटेल क्लासिफिकेशन लिखेंगे कि मोनोसाइक्लिक और पॉलीसाइक्लिक होते हैं। फिर पॉलीसाइक्लिक आगे फर्दर डिवाइडेड हैं तो वो भी मेंशन आप करेंगे, यानी क्लासेस आपने पूरी बतानी है, ओवरऑल क्लासिफिकेशन लिखनी है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है what is meant by the term. इसमें काफ़ी सारे पार्ट्स हैं और डिफरेंट टर्म्स के बारे में पूछा गया है। तो पहली टर्म आज हमने स्टडी कर ली है जो, जो कि है एरोमेटिक। एरोमेटिक क्या है आपने स्टार्ट में देख लिया, वो आप इसमें डिफाइन करेंगे और इसमें बेंजीन की एग्जांपल आप कोट करेंगे। आ, वैसे इस टॉपिक से एक क्वेश्चन बड़ा कॉमन आता है, what are polycyclic aromatic hydrocarbons and give its types. तो आपने उसमें टाइप्स भी बतानी है फ्यूज और आइसोलेटेड, और पॉलीसाइक्लिक को अलग एक्सप्लेन भी करना है और उनकी एग्जांपल्स भी लिखनी है। एटलीस्ट टू एग्जांपल्स सबकी आपको रिमेंबर होनी चाहिए। Uh, कुछ एमसीक्यूज हैं इससे relevant. Second MCQ, aromatic hydrocarbons are the derivatives of normal series of paraffins, alkene, benzene, cyclohexane. तो अभी आपने देखा एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स किसके डेरिवेटिव्स होते हैं, बेंजीन के। तो C is the right option. इसके बाद हमारे पास एक और ऑप्शन है, aromatic hydrocarbons burn with sooty flame because sooty flame वो फ्लेम होता है जो आपके पास पोल्यूटेड होता है और कार्बन कंटेंट ज़्यादा होने की वजह से होता है। तो उसमें आप सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है आप देखेंगे कि एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स जो होते हैं उनमें कार्बन कंटेंट ज़्यादा होता है। तो ऑप्शन कौन सा बनेगा, they have high percentage of hydrogen, they have ring structure, they have high percentage of carbon, they resist reaction with air. तो थर्ड जो ऑप्शन है they have high percentage of carbon, this is right one. So sooty flame के साथ यही एरोमेटिक कंपाउंड्स बर्न करते हैं और ये येलोइश फ्लेम होता है जो पोल्यूशन को शो करता है, जिसमें अनबर्न्ड कार्बन के कंटेंट्स रह जाते हैं, तो इसीलिए इसे सूटी फ्लेम भी कहते हैं। This is all about the introduction of the aromatic compounds. Next में हम इसका नॉमेनक्लेचर स्टडी करेंगे। Best of luck.